राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र से ही हम।
देश में गरीबी को लेकर कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। इसी कड़ी में एआईसीसी मुख्यालय में कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने प्रेस वार्ता की। इस दौरान मीडिया को संबोधित करते हुए श्रीनेत ने एनएसएसओ की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि गरीबी पाँच प्रतिशत पर आकर रुक गई है। उन्होंने कहा कि इस रिपोर्ट के अनुसार शहर के पाँच प्रतिशत सबसे अमीर लोग शहर के पाँच प्रतिशत सबसे गरीब लोगों से दस गुना ज़्यादा खर्च करते हैं और गाँव के पाँच प्रतिशत सबसे अमीर लोग गाँव के पाँच प्रतिशत सबसे गरीब लोगों से आठ गुना ज़्यादा खर्च करते हैं, जिसका नतीजा है कि आज लोग महँगाई और आर्थिक असमानता से परेशान हैं।
अब लगातार सरकार का नीति आयोग इस देश को और दुनिया को यह समझाने पर, यह सिद्ध करने पर तुला हुआ है कि नरेंद्र मोदी सरकार ने गरीबी का सफाया कर दिया है। इस देश के नीति आयोग ने अब यह सिद्ध करने का बीड़ा उठा लिया है कि देश में गरीबी नहीं है। और एक बिल्कुल चौंकाने वाला आंकड़ा आया है जिसके चलते नीति आयोग ने एनएसएसओ का यह आंकड़ा आया है, उसमें कहा है कि गरीबी पांच परसेंट पर आकर टिक गई है, फाइव परसेंट पर गरीबी आ गई है, मतलब अब सिर्फ सात करोड़ लोग गरीब है, बाकी माला माल है। याद रहे कि ग्यारह साल बाद ये जो उपभोक्ता व्यय, जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का सर्वे है, ग्यारह साल के अंतराल के बाद आया है, हर पांच साल पे आना होता है। ताल ठोक कर बोला जा रहा है पांच परसेंट ही अब गरीब इस देश में रह गए हैं। लेकिन अगर इन्हीं की रिपोर्ट आप मान लीजिए तो देखिएगा असलियत क्या है। असलियत यह है कि इस देश के सबसे गरीब पांच परसेंट लोग अपनी दिन की गुजर बसर सिर्फ और सिर्फ छियालीस रुपए रोजाना पर कर रहे हैं। उसमें उनका भोजन है, उसमें रोटी, कपड़ा, दवाई, पढ़ाई जैसी चीजें हैं। ये सर्वे शहर और देहात के बीच की जो बढ़ती हुई खाई है उसको सिद्ध करता है। और ये सर्वे पूरी तरह से अमीरों और गरीबों के बीच में लगातार बढ़ते फासले को, जिसकी बात कांग्रेस पार्टी, जिसकी बात हमारे नेता राहुल गांधी, जिसकी बात हमारे अध्यक्ष श्री खड़गे जी लगातार करते हैं, इस सर्वे के मुताबिक शहर में रहने वाले पांच परसेंट सबसे अमीर लोग शहर ही में रहने वाले पांच परसेंट सबसे गरीब लोगों से दस गुना ज्यादा खर्च करते हैं, दस गुना। और गांव में रहने वाले पांच परसेंट सबसे अमीर लोग गांव में ही रहने वाले पांच परसेंट सबसे गरीब लोगों से आठ गुना ज्यादा खर्चा करते हैं। एक आंकड़ा आपके सामने रख देती हूं और यह आंकड़ा रखना जरूरी है। इस आंकड़े के मुताबिक ग्रामीण क्षेत्रों में पांच परसेंट सबसे अमीर साढ़े तीन सौ रुपया खर्चा कर रहे हैं और उसी ग्रामीण क्षेत्र में सबसे गरीब छियालीस रुपए खर्चा कर रहा है। शहर में सात सौ रुपए सबसे अमीर खर्चा अगर कर रहा है तो शहर में सबसे गरीब औसतन सड़सठ रुपए खर्चा कर रहा है। अमीर इस देश का लगातार अमीर होता जा रहा है और गरीब निरंतर गरीब होता जा रहा है।
इस आंकड़े के बाद सरकार किस मुँह से कह सकती है कि पाँच परसेंट गरीब है? चलिए आपकी बात मान लेते हैं, पाँच परसेंट लोग ही गरीब रह गए। 140 करोड़ की जनता में पाँच परसेंट गरीब मतलब सात करोड़ लोग। आपको सात करोड़ लोग अगर गरीब हैं तो इक्यासी करोड़ लोगों को मुफ़्त राशन इसलिए देना पड़ रहा है कि अगर आप ना दीजिए तो वो भूखमरी से मर जाएँगे। आज अगर पाँच परसेंट ही लोग गरीब हैं, अगर सात करोड़ ही गरीब हैं, तो 35 करोड़ लोगों के पास आवागमन का कोई साधन क्यों नहीं? न कार है, न गाड़ी है, न दो पहिया वाहन है, न साइकिल है, 35 करोड़ लोगों के पास। चलिए सात करोड़ गरीब हैं, 45 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास टीवी नहीं है। क्यों नहीं है भाई टीवी? ये जिस गरीबी की हम बात कर रहे हैं उसकी पुष्टि सरकार का ही एक आंकड़ा करता है। हम सब बड़े हुए, हम सब लोग मिडिल क्लास के लोग हैं। घर पर यह सिखाया गया कि अगर सौ रुपए कमाओ तो बीस तीस रुपए तो बचा ही लो। यही सिखा के बड़ा किया जाता है कि अगर सौ रुपए पास में है तो बीस तीस रुपए बचाने की कोशिश करो। और सेविंग हमारा कल्चर है, इसलिए भारत का जो घरेलू सेविंग रेट है, the house hold saving rate, वो जीडीपी का करीब करीब 11 परसेंट से ऊपर होता था सिर्फ़ दो साल पहले। दो साल में वो गिरकर पाँच परसेंट आ गया जीडीपी के अनुपात में। और सेविंग्स रेट का आधे से भी कम हो जाना इस बात की पुष्टि करता है कि लोग जूझ रहे हैं महँगाई से, लोग जूझ रहे हैं आर्थिक असमानता से, लोग जूझ रहे हैं गरीबी से। यूपीए के 10 साल में एमपीसीई जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है वो क्यों बढ़ा था? क्योंकि लगातार लोगों की आय भी बढ़ रही थी, इकोनॉमिक ग्रोथ थी, आय बढ़ रही थी, हाथ में ज्यादा पैसा आ रहा था, लोग ज्यादा पैसा खर्च कर रहे थे। तो महँगाई के चलते लोगों को ज्यादा खर्च करना पड़ रहा है। लेकिन एक बात सच है कि अब चुनाव समीप आ गया है और चुनाव के समीप आने पर इस तरह के सर्वे आएँगे, लेकिन इस सर्वे की सच्चाई और चीख चीख कर जो सच्चाई है वो ये बोल रही है कि छियालीस रुपए में पांच परसेंट इस देश की आबादी गांवों में अपनी गुजर बसर करने को मजबूर है और शहरों में सड़सठ रुपए में। हमारे हिसाब से इस मंच से हमारी एक ही मांग है कि आंकड़ों के साथ जालसाजी और खिलवाड़ बंद कर दीजिए। अपने नैरेटिव के लिए इस देश की आंकड़ों की साख पर प्रहार मत कीजिए। आप ही का आंकड़ा अगर मान लें तो छियालीस रुपए प्रतिदिन पर पांच परसेंट इस देश की आबादी गुजर बसर करने को मजबूर है। उसी में खाना, उसी में पढ़ाई, उसी में दवाई, उसी में कपड़ा, उसी में रोटी करने को मजबूर है। उनके बारे में ये सरकार क्या कर रही है?
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।